हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है आपकी अपनी YouTube channel news with I S में। और पुलिस भर्ती का इंतज़ार कर रहे सभी स्टूडेंट्स का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। यदि आप पुलिस भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है। साढ़े पाँच हज़ार से ज़्यादा पदों पर delhi police की तरफ से ऑनलाइन आवेदन मांगे गए। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रखा गया, लास्ट डेट वगैरह क्या है, इसके साथ ही और भी कई सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आज की इस वीडियो में यहाँ पर आपको जानने के लिए मिलने वाली हैं। तो यदि आप भी पुलिस भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसके साथ ही फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह से जुड़ी और भी लेटेस्ट न्यूज़ के लिए, भर्ती परीक्षाओं से संबंधित जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ सकते हैं। इसके साथ ही इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कर दीजिए। और आप इन स्क्रीन पर देख सकते होंगे एसएससी की तरफ से delhi police में ऑनलाइन आवेदन के लिए वैकेंसी आ चुकी है। स्क्रीन पर आप ऑफिशियल नोटिस देख सकते होंगे, constable executive male and female in Delhi police examination 2020। आप इस नोटिस को यहाँ पर एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने की लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उपलब्ध करा दी गई है। मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि एक बार इस नोटिस को डाउनलोड करके आप इसे अच्छी तरह से रीड कर लीजिए, उसके बाद ही आप पुलिस भर्ती के लिए आवेदन कीजिए। हम यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में भी आगे जानने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखिएगा। सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं आपके ऑनलाइन आवेदन के बारे में, जो कि एक अगस्त से स्टार्ट हो चुके हैं। सभी स्टूडेंट्स यहाँ पर लास्ट डेट के बारे में जानना चाहेंगे तो जो लास्ट डेट है वो यहाँ पर सात सितंबर रखी गई है। सात सितंबर तक आप इसके लिए एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पर आपको चालान जनरेट करने की भी अलग अलग डेट रखी गई है, इसे आप यहाँ से नोट कर लीजिए। हम यहाँ पर आगे बढ़ते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की तरफ, तो यहाँ पर सारी चीज़ें बताई गई हैं, आप इसे अच्छी तरह से रीड कर लीजिए। पे स्केल के बारे में यहाँ पर हम बात करें, यानी कि सैलरी के बारे में, तो पे लेवल थ्री के अकॉर्डिंग यहाँ पर इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक आपका पे स्केल यहाँ पर रहने वाली है। इसके साथ ही यहाँ पर बात करें नंबर ऑफ वैकेंसीज़ के बारे में, कौन सी कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसी यहाँ पर हैं, तो इसे आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते होंगे। The details of vacancies are as follows. यहाँ पर सबसे पहले आपको अनरिजर्व यानी कि जनरल कैटेगरी की स्टूडेंट्स के बारे में देखने के लिए मिल रहा होगा दो हज़ार आठ सौ एक वैकेंसी है। इसी टाइप से यदि हम यहाँ पर बात करें ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स के बारे में, तो यहाँ पर पाँच सौ तिरासी वैकेंसी है। उसके बाद यदि हम यहाँ पर बात करें ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए, तो यहाँ पर ग्यारह सौ तैंतीस वैकेंसी है। एंड आफ्टर दैट यहाँ पर हम बात करें एससी और एसटी कैंडिडेट्स के लिए, तो क्रमशः यहाँ पर एक हज़ार सैंतीस एस सी कैंडिडेट्स के लिए और तीन सौ दो एस टी कैंडिडेट्स के लिए टोटल वैकेंसी यहाँ पर रखी गई है। इस टाइप से टोटल यहाँ पर पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस पोस्ट हैं delhi police में, आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।
इसके साथ ही आप इस वैकेंसी के लिए चाहे किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हो या फिर आप उत्तराखंड से बिलोंग करते हो या फिर अदर किसी स्टेट से बिलोंग करते हो, सभी स्टेट के या स्टूडेंट्स जो हैं या अभ्यर्थी जो हैं वो यहाँ पर इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे, candidate must be the citizen of India, यानी कि जो कैंडिडेट है वो भारत का नागरिक होना चाहिए, चाहे किसी भी स्टेट से बिलोंग करता हो। एज लिमिट के बारे में बात करें तो आपको यहाँ देखने के लिए मिल रहा होगा, एज जो है वो अठारह से पच्चीस साल के बीच में होनी चाहिए। और यहाँ पर जो आपको देखने के लिए मिल रहा होगा कि जो ईयर है वन जुलाई 2020 को यहाँ पर जो एज की कैलकुलेशन है वो एक जुलाई 2020 के अकॉर्डिंग की जाएगी। इसके साथ ही एज में कुछ रिलैक्सेशन मिलने वाला है, उसके लिए आप देख सकते होंगे अपर एज में यहाँ पर एस सी एस टी को फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन मिलेगा। इसी टाइप से ओबीसी कैंडिडेट्स को थ्री इयर्स का, यहाँ पर अलग अलग इन कैटेगरी के स्टूडेंट्स को अलग अलग रिजर्वेशन जो है वो भी मिलने वाला है। इसलिए मैं आपसे फिर कहना चाहूँगा कि इस वीडियो फाइल को आप डाउनलोड कर लीजिए। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करने की लिंक दी गई है। इसे डाउनलोड करने के बाद आप इसे आसानी से पढ़ लीजिए, कई सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। इसके साथ ही यदि हम यहाँ पर बात करें तो आप देख सकते होंगे इसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ पर बताया गया है। जो ये क्वालिफिकेशन जो आपको सात सितंबर 2020 तक आपके पास मौजूद होने चाहिए, यानी कि क्लोजिंग डेट तक ये जो यहाँ पर एलिजिबिलिटी है ये आपके पास होना चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते होंगे टेन प्लस टू के आपके पास मार्कशीट होना चाहिए, यानी कि जो ट्वेल्थ क्लास है आपकी वो किसी भी बोर्ड से आप पास होना चाहिए, तभी आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। ट्वेल्थ क्लास पास होने के साथ साथ यहाँ पर एक चीज़ और रखी गई है जो कि आपको यहाँ सेवन पॉइंट टू में देखने के लिए मिल रही होगी। ये जो एलिजिबिलिटी है केवल और केवल मेल कैंडिडेट्स के लिए, यानी कि पुरुष अभ्यर्थियों के लिए ही है, फीमेल कैंडिडेट्स के लिए ये एलिजिबिलिटी यहाँ पर नहीं है। ठीक है, वो एलिजिबिलिटी कौन सी है जो केवल मेल कैंडिडेट्स के लिए, यहाँ पर आप देख सकते होंगे male candidates must possess as valid driving licence for L M V motorcycle or car as on the date of P and M T, learner licence is not acceptable. यानी कि आवेदन करने के लिए आपको यहाँ पर आपके पास एल एम बी का जो मोटरसाइकिल या फिर कार का जो ड्राइविंग लाइसेंस होता है वो होना कंपलसरी है फिजिकल टेस्ट तक। ठीक है, जब आपका फिजिकल टेस्ट होगा उससे पहले पहले आपके पास एक यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस, वैध ड्राइविंग लाइसेंस होना कंपलसरी है। और जो लर्नर लाइसेंस होता है, ठीक है, ड्राइविंग लाइसेंस जारी होने से पहले एक लर्नर लाइसेंस आपको जारी किया जाता है, उससे काम यहाँ पर नहीं चलेगा, आपके पास डीएल होना ही कंपलसरी है, तभी आप इसके लिए एलिजिबल हो पाएंगे। इसके साथ और भी कई सारी एलिजिबिलिटी बताई गई हैं, आप इसे अच्छा आसानी से रीड कर लीजिएगा। जो भी मेन मेन एलिजिबिलिटी है उनके लिए मैं यहाँ पर आपको बता दे रहा हूँ।
इसके साथ ही एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। जो फ़ीस है वो यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है, सौ रुपये आवेदन फ़ीस है। इसके साथ ही एस सी कैंडिडेट्स और इसके साथ साथ S T candidates, ex serviceman और यहाँ पर जो फीमेल कैंडिडेट्स होंगी यानी कि लेडीज़ होंगी, उनके लिए कोई भी शुल्क नहीं रखा गया है, ठीक है। सभी को यहाँ पर जीरो शुल्क पर मिलने वाला है आवेदन। यहाँ 9.2 में आपको लिखा हुआ देखने के लिए मिल रहा हुई होगा, वुमेन कैंडिडेट्स चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करती हूँ, गर्ल्स कैंडिडेट्स यानी कि फीमेल कैंडिडेट्स चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करती हूँ, किसी भी टाइप का चार्ज यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन के लिए नहीं देना होगा। इसके बाद यदि हम यहाँ पर बात करें एग्जामिनेशन सेंटर्स के बारे में, कौन-कौन से ज़िले में यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर्स बनाए जाएंगे, तो सबसे पहले आप देख सकते होंगे सेंट्रल रीजन यानी कि बिहार और उत्तर प्रदेश के बारे में बताया गया है। इन इन डिस्ट्रिक्ट्स में यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर बनने वाले हैं, आप इसे नोट कर लीजिएगा। पूरा अगर मैं पढ़कर बताऊँगा तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगी, इसलिए आप यहाँ से नोट कर लीजिएगा। यहाँ पर ईस्टर्न रीजन में इन डिस्ट्रिक्ट्स में एग्जामिनेशन सेंटर बनेंगे। इसी टाइप से कर्नाटका रीजन में और केरल रीजन में एग्जामिनेशन सेंटर्स के लिए इन डिस्ट्रिक्ट्स को चूज़ किया गया है। इसी टाइप से मध्य प्रदेश सब रीजन में यहाँ पर इन डिस्ट्रिक्ट्स में एग्जामिनेशन सेंटर्स बनाए जाएंगे। आप इसे एक बार डाउनलोड कर लीजिएगा इस पीडीएफ फाइल को, उसके बाद आसानी से आप देख लीजिएगा, इसमें सारी जानकारी दी गई है, ठीक है। चलिए, बहुत सारे यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर्स के बारे में बताया गया है। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में यदि हम यहाँ पर बात करें तो 11.4 में आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। सबसे पहले आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होने वाला है, जो कि आपके 100 क्वेश्चंस होंगे 100 मार्क्स के, ठीक है। यहाँ पर आपको देख लीजिएगा, यहाँ पर सब्जेक्ट के बारे में बताया गया है, कौन-कौन से सब्जेक्ट के कितने क्वेश्चंस आएंगे, कितने मार्क्स होंगे। सबसे पहले जनरल नॉलेज करंट अफेयर्स से यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 50 रखे गए हैं। इसी टाइप से रीजनिंग के 25 क्वेश्चंस आएंगे। न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए यहाँ पर 15 क्वेश्चन आएंगे और computer fundamental, M S Excel, M S Word यानी कि कंप्यूटर से ही रिलेटेड यहाँ पर टोटल 10 क्वेश्चन आएंगे, जिसके लिए टाइम आपको मिलने वाला है डेढ़ घंटे यानी कि 90 मिनट। इसी टाइप से फिजिकल टेस्ट के लिए भी यहाँ पर कई सारी एलिजिबिलिटी बताई गई हैं, जैसे कि हाइट, चेस्ट वगैरह, ये सारी चीज़ें आप डाउनलोड करके इसे आसानी से पढ़ लीजिए। मेल फीमेल के लिए अलग अलग यहाँ पर फिजिकल एलिजिबिलिटी बताई गई हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपकी वीडियो पसंद आई होगी। और दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इसी तरह से जुड़ी और भी लेटेस्ट न्यूज़ के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you so much for watching this video.